नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ द्वितीय द्वितीय पाठ है, अर्थात दूसरा पाठ, शांति दूत कबूतर है। शांति का दूत कबूतर, शांति दूत मतलब शांति का जो दूत है वो कबूतर है। यहाँ पर जो है एक कहानी बताई गई है दो राजाओं की, उनमें है एक तो सूर्य प्रकाश और एक वीर सिंह की जो कहानी है हम पढ़ेंगे ध्यानपूर्वक। पहले उससे पहले हम कठिन शब्दार्थों को यहाँ पर देखेंगे। कठिन जो शब्दार्थ पाठ में आए हुए हैं उनको हम देखेंगे। कठिन शब्दार्थ को हम जानेंगे कि कठिन शब्दार्थ कौन कौन से हैं। नाम यानी नामक, प्रतिवेशी यानी पड़ोसी। मैं आपसे पूछूंगा भी पाठ को पढ़ाते समय, प्रतिवेशी यानी पड़ोसी, राज्यम यानी राज्य, बरसानी यानी साल, बरसानी यानी क्या होता है साल, अस्त्र शास्त्राणी, अस्त्र शास्त्राणी मतलब हथियार, सिर स्त्राणम यानी होता है टोपी, सिर स्त्राणम यानी टोपी, आयुधगारम, आयुधगारम मतलब होता है हथियार घर, आयुधगारम मीन्स हथियार घर, युद्ध क्षेत्रम यानी लड़ाई का मैदान, युद्ध क्षेत्र मीन्स लड़ाई का मैदान, वृतांतम यानी वर्णन, शांति दूतम यानी शांति का दूत, आसित यानी था, ये क्रियापद आ गए हैं, आसित यानी था, अभवन यानी हुए, और अभवन शब्द कौन से लकार का है? अभवन जो है लंग लकार का बहुवचन है, ठीक है। तो आपको याद रखना है अभवन लंग लकार का क्या है, ये लंग लकार का है, लंग लकार है। कौन सा वचन? बहुवचन, बहुवचन, ठीक है बेटा। तो आपको समझ में आ गया। अकुप्यत यानी क्रोधित होता है, और अकृप्यत शब्द कौन से लकार का? ये भी लंग लकार का है और एक वचन है। अकृप्यत शब्द में कुप धातु है और अकृप्यत शब्द एक क्या बना है? लंग लकार का एक वचन है। तो गुस्सा हुआ, अकृप्यत में गुस्सा हुआ, संति यानी है, अस्ति इष्ट संति भी बहुवचन है, अस धातु का, प्रत्यागच्छति लौटती है, अचिंत्यत यानी सोचा, अचिंत्यत मीन्स क्या होता है? सोचा। तो बेटा अब और हम कुछ शब्दार्थ बचे हुए उनको भी देखेंगे ध्यानपूर्वक। बच्चों आगे के शब्दार्थ देखेंगे हम। आनियत, आनियत मीन्स लाइक, आनियत मीन्स क्या होता है? लाइक। निवारित यानी रोकती है, निवारित यानी रोकती है। प्राप्य संति यानी प्राप्त होंगे, इसमें प्र उपसर्ग है और आप धातु है तो प्राप्य संति यानी प्राप्त होंगे। इस तरह से धार्यसी धार, धारण करते हो, धार्यसी मीन्स धारण करते हो। रक्षा व रक्षा मीन्स हम दोनों रक्षा करेंगे, करें, हम दोनों रक्षा करें। ये लोट लकार का है, ठीक है, उत्तम पुरुष का द्विवचन। मन्यते माना जाता है, तयो, तयो मीन्स उन दोनों में, तयो मीन्स उन दोनों में, अथ, अथ यानी तब, असंख्या नाम यानी असंख्यों का, असंख्यों का। कदाचित, कदाचित मतलब कभी, कदाचित मतलब कभी। बसी करना यानी बस में करने के लिए, बसी करना मतलब होता है बस में करने के लिए। सज्ज यानी तैयार, सज्ज मीन्स तैयार। यतो ही यानी क्योंकि। रिक्त हस्ता यानी खाली हाथ, रिक्त हस्ता मतलब खाली हाथ। भारी कम यानी बहुत भारी। केचेन यानी कुछ, केचेन मतलब क्या बेटा? कुछ। हस्तक्षेप यानी दखल देने से। तम, तम यानी उसको। धन्य यानी महान, धन्य यानी क्या होता है? महान। तो बच्चों आपने ये शब्दार्थ पढ़े, हम अब इसका अर्थ पढ़ेंगे वीडियो के माध्यम से। ओके बेटा, तो ध्यानपूर्वक उसका अर्थ देखेंगे और आए हुए उनमें कठिन शब्दों को तथा व्याकरण से संबंधित कुछ प्रश्न होंगे तो उनको मैं आपको शेयर करूंगा, आप ध्यान से सुनेंगे। नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ दो, शांति दूत कपोता है, शांति का दूत कबूतर। तो बच्चों आइए हम देखते हैं इनका अर्थ। बच्चों इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि प्राचीन काल में क्या था, काशी नगर में वीर सिंह नाम का राजा था और पड़ोसी राजा सूर्य प्रकाश के साथ उसकी मित्रता थी। पड़ोसी राजा था एक सूर्य प्रकाश और उसके साथ उसकी क्या थी, मित्रता, वो मित्रता थी। पंद्रह वर्ष हो गए, पंद्रह वर्ष हो गए और उन दोनों देशों के बीच में कोई भी मतभेद नहीं हुआ। अतः यानी एक बार क्या होता है कि वीर सिंह सूर्य सूर्य प्रकाश से क्रोधित हो जाता है, क्रोधित हुआ तो वह सूर्य प्रकाश क्या करता है, उसके राज्य को बस में करने के लिए तैयार था, किंतु वह नहीं जानता था कि अस्त्र शस्त्र के साधन कहाँ हैं, क्योंकि पाँच वर्षों से युद्ध ही नहीं हुआ था। तो इसके बाद युद्ध के दिन वीर सिंह ने अपनी माता से पूछा कि हे माता, कि मेरी मेरा मुकुट कहाँ है? तो माता ने आयुधगार की ओर इशारा करते हुए कहा जाती है और खाली हो खाली हाथ लौट करके आती है। और राजा से राजा सोचता है कि मेरा सिर भारी हो, यानी मेरा जो मुकुट है वो भारी होगा, इस कारण से माता लौट आई, स्वयं ले आता हूँ। वो सोचता है कि मैं स्वयं ले आता हूँ। तो उसकी माता उसे रोकती है और कहती है कि पुत्र, वहाँ टोपी में कुछ कबूतर के बच्चे हैं और कबूतरों का शांति भंग नहीं करना चाहते हैं, यानी कबूतर जो हैं वो शांति भंग नहीं चाहते हैं, शांति भंग करना नहीं चाहते हैं। तब हस्तक्षेपेन कपोतस्य साहु का मृत्यु प्राप्य संति, यानी फिर क्या होता है कि तुम्हारे हाथों हाथों से कबूतर की मृत्यु हो, मृत्यु प्राप्त करेंगे। राजा माता के वचन को पालन करता है और वो क्या करता है, सिर बिना मुकुट के ही युद्ध क्षेत्र में जाता है। सूर्य प्रकाश उससे पूछता है कि किस कारण से तुमने मुकुट धारण नहीं किया। वीर सिंह ने अपना सारा वृत्तांत सुना देता है, कहता है, और तब आश्चर्यचकित होकर के हुआ और बोला कि तुम्हारी माता धन्य है जो कबूतरों का नाश होना नहीं चाहती है। युद्ध में तो असंख्य सैनिकों का वध होगा, क्या यह उचित है? हम दोनों शांति की रक्षा करेंगे। दोनों अब कबूतर शांति दूता अस्ति, यानी अब जो कबूतर है वो क्या है, शांति का दूत है। इसलिए इस दिन से कबूतर शांति दूता बहुत, यानी उस दिन से ही कबूतर को क्या माना जाता है, शांति का प्रतीक माना जाता है, शांति का दूत माना जाता है। इसलिए इस पाठ का नाम क्या पड़ा है, शांति दूता है। तो बच्चों अब देखेंगे हम इसका अर्थ। प्राचीन काले काशी नगरे वीर सिंह नाम राजा आसीत्। प्राचीन काल मतलब प्राचीन काल में काशी नगर यानी काशी नगर में वीर सिंह यानी वीर सिंह नाम यानी नाम का राजा था। प्राचीन काल में काशी नगर में वीर सिंह नाम का राजा था। तो बच्चों काशी नगर यानी काशी नगर में सप्तमी विभक्ति है, तो काशी नगरी में कौन सी विभक्ति हो जाएगी, सप्तमी विभक्ति। और आसित शब्द जो है भूतकाल का है। तो प्राचीन काल में काशी नगर में वीर सिंह नाम का राजा था। प्रतिवेशी नृपेण सूर्य प्रकाशिन स तस्य मैत्री आसीत। पड़ोसी राजा से नृपेण, नृपेण में तृतीय विभक्ति है और एक वचन है, तो पड़ोसी राजा से सूर्य प्रकाशन इसमें भी तृतीय विभक्ति है, तो पड़ोसी राजा सूर्य प्रकाश के साथ उसकी मित्रता थी। और सह के योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग करते हैं, सह के योग में तृतीय विभक्ति का ही प्रयोग करते हैं। तो सूर्य प्रकाशन और नृपेण इन दोनों में ही क्या है, तृतीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है। तो प्रतिवेशी नृपेण सूर्य प्रकाशेन सह तस्य मैत्री आसीत। पड़ोसी राजा सूर्य प्रकाश के साथ उसकी मित्रता थी। पंचदश वर्षाणि अभवन, पंद्रह वर्ष हुए, पंद्रह वर्ष हुए। तयो देशयो कोपी मतभेद न अभवत, उन दोनों देशों के बीच में कोई भी मतभेद नहीं हुआ। तयो यानी उन दोनों, देशों यानी देशों के मध्य कोई भी मतभेद नहीं हुआ। इसका संधि विच्छेद करेंगे कॉपी का, तो क धन अपि, क धन अपि कॉपी, यहाँ पूर्व रूप संधि हो जाएगी। ठीक है बेटा, आगे देखेंगे। अतः कदाचित वीर सिंह सूर्य प्रकाशाय अकृप्यत, इसके बाद कभी सूर्य सिंह यानी वीर सिंह, अथ यानी अथ यानी इसके बाद, कदाचित यानी कभी, इसके बाद कभी वीर सिंह सूर्य प्रकाश के लिए अकृप्यत यानी क्रोधित हुआ। सूर्य प्रकाशाय मतलब इसमें चतुर्थी विभक्ति है। सूर्य प्रकाशाय में कौन सी विभक्ति है, चतुर्थी विभक्ति। तो इसके बाद कभी कदाचित यानी कभी सूर्य वीर सिंह सूर्य प्रकाश के लिए अकृप्यत यानी क्रोधित हुआ।
स सूर्यप्रकाशस्य राज्य वशीकरणाय सज्ज आसीत्। वह सूर्य प्रकाश का राज्य वश में कर, वशीकरण यानी वश में करने के लिए सज्ज यानी तैयार, आसीत यानी था। वह सूर्य प्रकाश का राज्य वश में करने के लिए तैयार था। किंतु स न जानाति, लेकिन वह नहीं जानता था। किंतु यानी लेकिन, स यानी वह, न यानी नहीं, जानाति यानी जानता था, लेकिन वह नहीं जानता था कि यत अस्त्र शस्त्राणि युद्ध शासना युद्ध साधनानि च कुत्र सन्ति, यानी कि यत यानी कि अस्त्र शस्त्राणि यानी अस्त्र शस्त्र के और युद्ध के साधन कुत्र यानी कहाँ, संति यानी हैं, कि अस्त्र शस्त्र के और युद्ध के साधन कहाँ हैं। यतो ही पंचदश वर्षेभ्य युद्धमेव न अभवत्, क्योंकि पंद्रह वर्षों से युद्ध ही नहीं हुआ था। क्योंकि पंद्रह वर्षों से क्या नहीं हुआ था? युद्ध ही नहीं हुआ था। बच्चों आप यहाँ पर देखेंगे और मुझे कुछ प्रश्नों के उत्तर बताएंगे कि काशी नगरे किम नाम राजा आसीत। काशी नगर में किस के नाम का राजा था, यानी किस नाम का राजा था? काशी नगर में जो राजा रहता था उसका क्या नाम था? तो काशी नगर में कौन सा राजा रहता था? तो बताइए बेटा। हाँ, क्या होगा? प्राचीन काले काशी नगरे वीर सिंह नाम राजा आसीत। तो काशी नगर में कौन सा राजा रहता था? वीर सिंह नाम का राजा रहता था। तो अगला प्रश्न बताएंगे बेटा कौन सा, कि वीर सिंह कस्मी अकृप्यत, वीर सिंह किस पे क्रोधित होता है? वीर सिंह जो था वो किस पर क्रोधित होता है? तो वीर सिंह है सूर्य प्रकाशाय अकृप्यत, यानी वीर सिंह सूर्य प्रकाश के लिए क्रोधित होता है। जो वीर सिंह है वो किस पर क्रोधित हो जाता है? सूर्य प्रकाश पर क्रोधित हो जाता है। तो बच्चों आगे देखेंगे और दूसरा प्रश्न है कि वीर सिंह से मित्रता केन सह आसीत, वीर सिंह की मित्रता किसके साथ थी? तो वीर सिंह से मित्रता सूर्य प्रकाशेन आसीत, यानी सह आसीत। वीर सिंह की जो मित्रता थी वो सूर्य प्रकाश के साथ ही थी। आगे बच्चों एक प्रश्न और बनता है कि जैसे मान लो कि क क राज्य वशीकरणाय सज्जा आसीत, कौन राज्य वश में करने के लिए तैयार था? तो सूर्य प्रकाश आया है, सूर्य प्रकाश राज्य वश में करने के लिए तैयार था। तो बच्चों इस तरह से हम प्रश्न याद भी करेंगे और देखते हुए जाएंगे। कति, चलो अगला प्रश्न देखेंगे इसमें ही कि कति वर्षाणि दो द्वयो देशय मध्य मतभेद न अभवत, यानी कितने वर्षों तक दोनों देशों के बीच में कोई मतभेद नहीं हुआ था? तो पंचदश वर्षाणि, उत्तर आ जाएगा पंचदश वर्षाणि, पंद्रह वर्षों से कोई भी युद्ध नहीं हुआ था। अब सेकंड पैसेज हम देखेंगे बेटा। अथ युद्ध दिने वीर सिंह स्वमात्रा अपृच्छत, इसके बाद युद्ध के दिन वीर सिंह ने अपनी माता से पूछा। अथ यानी इसके बाद युद्ध दिन यानी युद्ध के दिन वीर सिंह यानी वीर सिंह ने स्वमात्रा यानी अपनी माता से अपृच्छत यानी पूछा। और अपृच्छत शब्द जो है वो लंग लकार का है। कौन सा वचन है? एक वचन है, लंग लकार का एक वचन है अपृच्छत। तो इसके इसके बाद युद्ध के दिन वीर सिंह ने अपनी माता से पूछा कि हे अम्बा, हे माता, मम सिर स्त्राणम कुत्र अस्ति? मम यानी मेरा, सिर स्त्राणम यानी टोपी, कुत्र यानी कहाँ, अस्ति यानी है, मेरी टोपी कहाँ है, मेरा मुकुट कहाँ है। सिर स्त्राणम यानी टोपी भी कह सकते हैं, मुकुट भी कह सकते हैं। तो मम सिर स्त्राणम कुत्र अस्ति, मेरा मुकुट कहाँ है। माता आयुधगारम प्रति गच्छति, माता शस्त्रगार की ओर जाती है। आयुधगार में नहीं होता है हथियार, जहाँ रखे रहते हैं ना हथियार घर, तो हथियार घर की ओर जाती है। प्रति यानी की ओर, गच्छति यानी जाती है। माता हथियार घर की ओर जाती है, किंतु रिक्त हस्ता प्रत्यागच्छति, लेकिन खाली हाथ लौटती है। लेकिन क्या करती है वो, खाली हाथ लौटती है। नृप अचिंत्यत, राजा ने सोचा, नृप अचिंत्यत राजा ने सोचा, मम सिर स्त्राणम भारीकम अस्ति, कि मेरा जो मुकुट है वो भारी है। अतः माता न आनियत, अतः यानी इसलिए माता न आनियत यानी माता नहीं लाई। यानी राजा ने सोचा कि मेरी, मेरा मुकुट क्या है, भारी है, इसलिए माता नहीं लाई। कहने का मतलब ये था कि यानी इसके कहने का मतलब ये है कि यानी माता जब खाली हाथ लौट के आई तो राजा ने सोचा, क्या सोचा कि मेरा सिर क्या था, भारी, मेरा जो मुकुट है, मेरी जो टोपी है वो क्या है, भारी है, और माता इसलिए नहीं लाई। ठीक है, आगे देखेंगे, स्वयं एवं आनियामी, स्वयं ही लाता हूँ, स्वयं, स्वयं, स्वयं यानी खुद ही, या स्वयं ही, आनियामी यानी लाता हूँ, स्वयं ही लाता हूँ। तस्य माता तम निवार्यति, उसकी, तस्य यानी उसकी, माता यानी माता, तम यानी उसको, निवार्यति यानी रोकती है, उसकी माता उसको रोकती है। कथयति च और कहती है, और कहती है, क्या कहती है देखो कि वत्सः तत्र सिर स्त्राणे केचन कपोत सावका संति, यानी पुत्र, तत्र यानी वहाँ, सिर स्त्राणे यानी टोपी में या मुकुट में, केचेन यानी कुछ, कपोत सावका यानी कबूतर के बच्चे, संति यानी हैं कि माता कि पुत्र, माता क्या कहती है कि पुत्र वहाँ टोपी में कुछ कबूतर के बच्चे हैं। कपोता शांति भंग न इच्छति, कबूतर शांति भंग नहीं चाहते हैं, करना नहीं चाहते हैं, यानी जो कबूतर हैं वो शांति भंग करना नहीं चाहते हैं। तो वह हस्तक्षेपेन कपोतस्य सावका मृत्यु प्राप् प्राप्य संति, यानी तुम्हारे हाथों से, हस्तक्षेपेण तृतीय विभक्ति हो जाएगी, तो तुम्हारे हाथों से, कपोतस्य में षष्ठी विभक्ति है, कबूतर की के बच्चों की, सावका यानी बच्चों की मृत्यु यानी प्राप्त करेंगे, तुम्हारे हाथों से कबूतर के बच्चे क्या करेंगे, मृत्यु को प्राप्त करेंगे, प्राप्य संति यानी प्राप्त करेंगे। तो आगे देखो क्या होता है, इसमें कुछ प्रश्न देखेंगे हम पहले कि इन इनसे इस पैसेज में बनने वाले जो प्रश्न हैं वो आप मुझे बताएंगे, आपको कितना याद रहा।
पहला प्रश्न है कि सिर स्त्राणे के संति, यानी कि जो टोपी है उस टोपी में कौन थे, कौन है, टोपी में कौन थे? तो सिर स्त्राणे कपोत सावकाहा संति, यानी कि सिर स्त्राणे कौन के संति, सिर स्त्राणे कपोत सावकाहा संति, यानी जो टोपी थी उस टोपी में कौन थे? कबूतर के बच्चे थे। और कबूतर के बच्चे की संस्कृत क्या होगी? कपोत सावकाहा, यानी कुछ कुछ कबूतर के बच्चे थे उसके अंदर। ठीक है बेटा, आगे देखेंगे दूसरा प्रश्न है कि वीर वीर सिंह स्वमात्र किम अपृच्छत, यानी युद्ध दिने स स्वमात्र किम अपृच्छत, यानी कि युद्ध के दिन जो है वीर सिंह ने अपनी माता से क्या पूछा? तो क्या पूछा था उसने कि हे अम्ब मम सिर स्त्राणम कुत्र अस्ति, कि मेरा, हे माता मेरा मुकुट कहाँ है? तो माता माता ने उसको क्या कहा था आपको पता ही है कि माता आयुधगार की ओर जाती है, यानी हस्त शास्त्र की ओर जाती है और खाली हाथ लौट आती है। तो आपको पता लग गया प्रश्न क्या था कि युद्ध दिने वीर सिंह स, यानी स का मतलब यहाँ पर क्या आ जाएगा? वीर सिंह है ना, वीर सिंह स्व मात्रम किम अपृच्छत, यानी युद्ध के दिन वीर सिंह ने अपनी माता से क्या पूछा था? तो हे अम्बा मम श्रीस्थानम कुत्र अस्ति, यानी कि मेरा मुकुट कहाँ है, यही उसने पूछा था। तो अगला देखेंगे कपोत किम न इच्छति, कबूतर क्या नहीं चाहते थे? तो शांति भंगम न इच्छति, कपोतः शांति भंगम न इच्छति, कबूतर क्या नहीं चाहते थे? कबूतर शांति भंगम न इच्छति, कबूतर शांति भंग नहीं चाहते थे। अगला प्रश्न देखेंगे बेटा कि माता माता वीर सिंह निवार्यति किम कथयति, माता वीर सिंह को रोकते हुए क्या कहती है? तो माता वीर सिंह निवार्यति कथयति कि वत्सः तत्र श्री स्त्राणे केचन कपोत सावका सन्ति, पुत्र वहाँ टोपी में कुछ कबूतर के बच्चे हैं, ये उसकी माँ ने कहा था। तो बच्चों आपको प्रश्न याद हो गए होंगे और समझ में भी आ रहे होंगे। अब देखेंगे अगला पैसेज। राजा मातु वचनम पालयति, राजा माता के वचनों का पालन करता है। स सिर स्त्राणम बिना युद्ध क्षेत्रम अगच्छत, स यानी वह सिर स्त्राणम यानी मुकुट के बिना ही युद्ध क्षेत्र में युद्ध क्षेत्र को जाता गया, अगच्छ अगच्छत यानी गया, वह बिना मुकुट के ही युद्ध क्षेत्र को गया। सूर्य प्रकाश है तम अपृच्छत, सूर्य प्रकाश ने उससे पूछा, यानी सूर्य प्रकाश ने उससे पूछा, क्या पूछा कि केन कारणेन त्वं सिर स्त्राणम न धारयसि, केन यानी किस, कारणेन यानी कारण से, त्वं यानी तुमने, सिर स्त्राणम यानी मुकुट को न धारी से धारण नहीं कर रखा है, यानी कि किस कारण से तुमने मुकुट को धारण नहीं कर रखा है? तो वीर सिंह सर्ववृत्तांतम अकथयत अकथयत। तो वीर सिंह ने सब संपूर्ण वृत्तांत यानी घटना, वृत्तांत में होता है घटना या वर्णन कहा, अकथयत यानी कहा, वीर सिंह ने संपूर्ण वर्णन कहा। तदा स आश्चर्यचकित अभवत, तब वह आश्चर्यचकित हुआ, यानी सोच में पड़ गया, तब वह सोच में पड़ गया या अचंभित हुआ, ये भी हम कह सकते हैं आश्चर्यचकित हुआ। अवदच्च और बोला, अवदत यानी बोला, च यानी और, और बोला, अवदत में अहो त्व माता धन्या या कपोत सावका नाम अपि नाशम न वांछति। अरे तुम्हारी माता धन्य है, माता धन्य यानी धन्य है, या यानी जो कपोत सावका नाम यानी कबूतर के बच्चों का, अपि यानी भी, नाशम यानी नाश न वांछति यानी नहीं चाहती है। कपोत सावका नाम में कौन सी विभक्ति है? षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है। तो तुम्हारी माता धन्य है जो कबूतरों के बच्चों का नाश नहीं चाहती है। युद्धे तु असंख्या नाम सैनिका नाम वध भविष्यति। युद्ध में तो असंख्य सैनिकों का वध होगा। युद्ध में तो असंख्य सैनिकों का क्या होगा? वध होगा। यानी युद्ध यानी युद्ध में, तू यानी तो, असंख्य नाम यानी असंख्य, सैनिका नाम यानी सैनिकों का, वध यानी वध, भविष्य यानी होगा। किदम किम इदम उचितम, क्या यह उचित है? क्या यह उचित है? आवाम अपि शांति शांतिम रक्षाव, हम भी शांति की रक्ष, हम दोनों हम दोनों भी क्या करेंगे? शांति की रक्षा करेंगे। यानी शांति ही चाहते हैं, मतलब कहने का मतलब है कि हम दोनों भी क्या चाहते हैं? शांति ही चाहते हैं। अधुना कपोता शांति दूत अस्ति, अब कबूतर जो है क्या है? शांति का दूत है। तस्मात् दिवसात् कपोतः शांति दूत अभवत्, तो उस दिन से ही कबूतर शांति का दूत हुआ। तो शांति दूत का है, शांति का दूत कौन है? कपोता है, यानी कपोता है शांति दूत है का, शांति का दूत कौन है? या शांति दूत का अस्ति, शांति का दूत कौन है? तो कपोता है, शांति का दूत है कबूतर। अब अगला प्रश्न हम इसमें लेते हैं कि माता केसाम नाशम न वांछति, माता किसका नाश नहीं चाहती थी? तो हमने पढ़ा था यहाँ पर कि माता कपोत साव का नाम नाशम न वांछति, कबूतरों के बच्चों का नाश नहीं चाहती थी। माता जो थी वो कबूतरों के बच्चों का नाश नहीं चाहती थी। अगर इसी में हम और प्रश्न बनाएं कि सूर्य प्रकाश है वीर सिंह कम अपृच्छत, यानी सूर्य प्रकाश ने वीर सिंह से क्या पूछा? तो सूर्य प्रकाश है वीर सिंह अपृच्छत, सूर्य प्रकाश ने वीर सिंह से पूछा कि केन कारणेन त्वं सिर स्त्राणम न धारिसी, किस कारण से तुमने मुकुट धारण नहीं किया है? तो बच्चों इस तरह से बहुत सारे प्रश्न मैंने आपको यहाँ पर बताए और आपने समझे भी।
तो अब आप इस पाठ का ध्यान से अर्थ अगर याद कर लेते हैं तो आपको प्रश्न आसानी से याद हो जाएंगे और संस्कृत आप आराम से बना सकते हो। तो बच्चों इसका अर्थ भी याद करेंगे और इसके शब्दार्थ जो हैं वो आप कॉपी में पीडीएफ के माध्यम से करेंगे।